करता है देखो हाँ अभी जो हम लोग कोशन ने करके आया था इससे पीछले वाला वो इसी वैराइटी का कोश्चन है कहता है इंजन पंप वाटर कांटिनेश्ली थ्रोए होज एक इंजन है इसको वीडियो को पॉज करो और सौल करने की कोशिस करो अलाग यह फार्मूला करता है इंजन है वाटर पंप करता है कांटिनेश्ली थ्रोए होज एक पाइप के हेल्फ से वाटर लिफ दे होज विद विलोसिटी बिन एम इस अमास पर उनिट लेंद अब दे वाटर वाटर वाट इस दे रेट आट विस दे काइनेटिक इनर्जी इंपोर्टे टु दु द बहुए आ रहा है अब इसमें जो दिया है वेलोसिटी आव वाटर जब लिफ दे होज होज मतलब यह जो पाइप है इसे जो बेलासिटी भी मीटर पर सेकंड से वेलासिटी से वाटर लिप रहा और जो पर यूनिट लेंथ, पर यूनिट लेंथ मतलब क्या होता है कि dm upon dl, dm mass per unit length, mass per unit length of the water z is m, mass per unit length, इसी को तो dm upon dt बोलते हैं, dm upon dl बोलते हैं, mass per unit length m है, ठीक है, clear है, what is the rate it is kinetic energy imported to the water, जो engine है, वो कितनी kinetic energy water, water को import कर रहा है, rate of kinetic energy, kinetic energy नहीं निकाल नहीं है, the rate of kinetic energy निकाल नहीं है, तो इस में से rate of kinetic energy कैसे निकालेंगे, ठीक है, पहले तो kinetic energy लिखो, तो kinetic energy is equal to, होता है, half mb square, ठीक है, अब कहता है, कि the rate at which kinetic energy imported, तो rate of kinetic energy इसको हम differentiate करेंगे, ठीक है, the rate of kinetic energy is nothing, but is the rate of kinetic energy, that is the power, that is the power, by work done क्या होता है, work done, work done होता है, work done upon time t, that is the power, और work done क्या है, energy है, that is d upon dw upon dt, dw upon dt, rate of doing work, या per second rate of kinetic energy, that is the power, ठीक है, तो इसका मतलब भे हुआ कि हमें rate of kinetic energy निकालना है, बहुत इसको हमें differentiate करना पड़ेगा, with respect to time, तो rate of kinetic energy हमें चाहिए, rate of kinetic energy, rate of kinetic energy, rate of kinetic energy, rate of kinetic energy, कैसे निकालते हैं या किसी चीज़ का rate, ठीक है, by dk upon dt, ऐसे ही तो नहीं था है, time के respect differentiate करते हैं, तो अगर मैं इसको time के respect differentiate करूँ, तो dk upon dt इधर मिलेगा, ठीक है, और 1 by 2, 1 by 2 constant है, और velocity भी constant है, तो इधर मिलेगा, dm upon dt, dm upon dt, पर second, यहाँ से लीप कर रही है, वो एक constant है, वो एक constant है, dm upon dt आ गया, अब dm upon dt, अब हम मुझे dm की value, यहाँ से रख दो, dm की value कितनी आ जाएगी, बोलो, half v square, dm की value आ जाएगी, m dl upon dt, m dl upon dt, और dl upon dt क्या है, लेंद पर उनिट लेंद क्या है, ठीक है, यह half m और v square, and dl upon dt, it's nothing, but is the speed, ठीक है, तो इसका मतलब भी हुआ कि half m, v की power q, q, that is the rate of kinetic energy imported, that is the rate of kinetic energy imported per second, and that is the power, ठीक है, अभी आप किये थे, इसे पिछले वाले में, मैं यही डाइरेक्ट लगाया था, यह वाला मैं डाइरेक्ट लगाया था, मतलब half m, v q, that is, यहाँ से, यह d option हम लोगा, सही बनता है, ठीक है, चलो, कि अ चलो, जुप डाइरेक्ट, तर जो हम बना सखched, एक से, यहाँ से, यहाँ ित मैं talk, तो मैंwerk है का मैं यहाँ बना सबस्दियो धät बना बना सब्सिते हैं, यहाँ Awwुन अill, जो, पहाँ बनास्दियों, हैं ठीक है, यहाँ भी है, और दीक हैं त're 1,4,